दोस्तो बारतो श्रीलंका के बीच खेले गए T20 मैच हार्दिक पांडिया की कप्तानी में बारत ने दो रनों से रोमांचक जीत आसिल की सबसे पहले हम बात करें तो तॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करने उत्री बारतीय टीम के लिए डेब्यू करने वाले शुबन गिल तीसरे ही ओवर में 7 रन बना कर आउट हो गए उसके बाद सुरेकुमार यादव ने 7 रन और फिर संजु सैमसन ने 5 रन बना कर पवेलियन लौट गया इशान किशन और हार्दिक पांडिया ने तेजी से रन बनाने की कोशिश की लेकिन दोनों पारी को लंबी नहीं घीच पाए इशान 29 गेंदों में 37 रन बनाये और हार्दिक पांडिया ने 37 गेंदों में 29 रन बनाये इस समय टीम इंडिया के 94 विके स्कोर पर 5 विकेट गिर चुके थे और टीम इंडिया काफी मुश्किल में नजर आ रही थी लेकिन दीपक उड़ा और अक्षर पटल ने मिलकर छटे विकेट के लिए 35 गेंदों में 68 रन बनाये और काफी मजबुत पाडनर्शिप की और टीम इंडिया को 162 रन तक पहुँचाए मिलकर 23 गेंदों में 40 रन और फिर चमिका करुणा रतने के साथ 13 गेंदों में 21 रन की साजेदारी कर स्री लंका को 12 से मैच में वापस लाए वही आखरी में करुणा रतना ने कसुन रजीता के साथ एक एम साजेदारी की और मैच को रोमा चक बनाये स्रीलंका की तरफ से शनाका ने 23 गिंदों में सबसे अधिक 45 रन बनाये जबकि करुणा रतना ने 16 गिंदों में 23 रन बनाकर नाबाद रहे आखरी अवर में बारत को आखरी 6 गिंदों में 13 रनों का बचाओ करना था लेकिन हारदिक ने इस ओवर में अक्षर पटल पर बरोसा जताया और उनों ने भी अपने कप्तान को निराश नहीं किया तीसरे गिंद पर चक्का लगाने के बाद स्रीलंका को 13 गिंदों में 5 रन की जरूरत थी और बारत के लिए जीत मुश्किल नजर आ रहे थी लेकिन अक्षर ने दबाओ में शांदर प्रदेशन करते हुए स्रीलंका की टीम को जीत से दूर कर दिया स्रीलंका की आखरी दो प्लेयर्स आखरी बोल पर 3 रन बनाने में नाकाम रहे और बारत को जीत हासिल हुई दोस्तों इसी तरह स्पोर्ट से जोड़ी जानकरी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राब कीजिए